Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। आइए 17 जुलाई 2023 के haryana current affair इस पार्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आप सभी को राधे राधे। और लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा कि नवमी के दिन गोगा पीर की पूजा के बाद किस नृत्य का आयोजन किया जाता है। तो इस सवाल का जो ठीक आंसर था आपका वो क्या था? देखो, दो ऑप्शन यहाँ पे आपके लिए पजल वाले थे। डमरू का तो कोई कोई लॉजिक नहीं था आपका यहाँ पे। एक छठी था और एक छड़ी था। छठी तो बच्चे के जन्म होने वाला है आपका, जिस पे गेहूं के बाकले वगैरह या चने, उबले हुए चने वगैरह बांटे जाते हैं। तो इसका सही आंसर फिर छड़ी था हमारे पास में, यानी कि सी ऑप्शन इसका ओके था हमारा। आज का पहला करंट अफेयर है कि हाल ही में मुख्यमंत्री जी ने दीन बंधु छोटू राम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के अंदर, जो मुरथल के अंदर है, ये हरियाणा की पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी भी थी, जिसको डिक्रास्ट कहा करते हैं शॉर्ट फॉर्म में, कितने फीट ऊंचे राष्ट्रीय ध्वज का लोकार्पण किया है? तो यहाँ पे टोटल 135 फीट राष्ट्रीय ध्वज का लोकार्पण किया है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। इसके अलावा मुख्यमंत्री जी ने यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए अटल अकादमी और आइडिया लैब का भी लोकार्पण किया है। मतलब आपसे छोटे तौर पे ये भी सवाल पूछ सकते हैं कि आइडिया अकादमी, सॉरी आइडिया लैब और अटल अकादमी कहाँ पे बनी है, तो आपको याद रखना है कि ये इसी यूनिवर्सिटी के अंदर ही बनी है, डिक्रास्ट यूनिवर्सिटी के अंदर ही। दीन बंधु छोटू राम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मुरथल का है, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी है। और यहाँ पे मुख्यमंत्री जी जो है ना मुख्य अतिथि के रूप में थे ही थे, तो ये तो बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा जो है ना यहाँ की कुलपति का नाम डॉक्टर अर्चना मिश्रा है, ठीक है, तो ये भी बात आप याद रखिएगा। श्री रमेश चंद्र कौशिक जी जो कि सांसद सोनीपत से, वो भी यहाँ पे उपस्थित थे। इसके अलावा मूलचंद जी शर्मा जो कि हमारे हरियाणा के हायर एजुकेशन के मंत्री हैं, वो भी यहाँ पे इस गरिमामय समय पे उपस्थित थे, इनकी उपस्थिति थी। इसके अलावा आइडिया लैब का भी लोकार्पण किया गया है अभी हाल ही में यहाँ पे, ठीक है। और इसके अलावा मुख्यमंत्री जी ने खरखोदा के सोनीपत में दादा कुशाल सिंह और परमवीर चक्र विजेता कर्नल होशियार सिंह की प्रतिमा का भी अनावरण किया है। सो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है, मतलब छोटे तौर पे सवाल पूछे जा सकते हैं। दादा कुशाल सिंह का बलिदान दिवस नाइनटीन सॉरी 1675 रहा है 11 नवंबर को। 1971 को कर्नल होशियार सिंह का बलिदान दिवस रहा है, परम वीर चक्र विजेता हैं ये। तो इन दोनों की प्रतिमा का अनावरण किया गया है मुख्यमंत्री जी के द्वारा सोनीपत के अंदर ही। अच्छा, सोनीपत के बहुत सारे क्वेश्चन आपके पास में हो सकते हैं, ठीक है ना। ये तो क्वेश्चन इनका डिटेल हो गया है, ठीक है, कि रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक्स वाली शिक्षा में बदलाव की ज़रूरत है। इसी करके हरियाणा के मुख्यमंत्री जी ने जो है ना, जो युवा स्टार्टअप करना चाहते हैं उन्हीं के लिए आइडिया लैब का उद्घाटन किया है यहाँ पे, जिसमें न्यू न्यू आइडियाज़ के साथ में न्यू स्टार्टअप जो है वो बिल्डअप किया जा सके।
अब एक बात याद रखिएगा कि जो सोनीपत डिस्ट्रिक्ट है इससे आप लोगों को एक तो खरखोदा याद करना है, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है ये खरखोदा। खरखोदा क्यों ज़रूरी है? क्योंकि पिछले साल की बात है, पिछले साल यानी कि दो हज़ार बाईस की लगभग, अगर मैं तारीख आपको बताने की कोशिश करूं तो 28 अगस्त 2022 को यहाँ पे खरखोदा के अंदर 900 एकड़ मारुति सुजुकी प्लांट का उद्घाटन हुआ था। उद्घाटन तो क्या कहूँगा, शिलान्यास किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, जिसमें 800 एकड़ में कार बनेगी और 100 एकड़ में सुजुकी के मोटरसाइकिल बनेंगे। तो एक तो ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है सोनीपत का। एक सोनीपत में आप लोगों को याद हो तो गन्नौर, ठीक है ना, गन्नौर जो है ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे मंडी बनेगी और ये कहाँ किस देश के तर्ज पे बनने वाली है? ये पेरिस की तर्ज पे बनेगी। 2024 के ओलंपिक भी पेरिस में ही होंगे, चौंतीसवें ओलंपिक होंगे, सॉरी तैंतीसवें ओलंपिक होंगे ये, चौंतीसवें लॉस एंजलिस में होंगे 2028 के और पैंतीसवें 2032 के ब्रिस्बेन में होंगे। इसके अलावा सोनीपत चौथी पुलिस कमिश्नरी और चौथा ही हरियाणा का मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट एरिया हो गया। पुलिस कमिश्नर यहाँ पे पहले कौन बने? एस बी सतीश बालन बने थे और एस एस देसवाल पहले वीसी बने हैं सोनीपत के राई खेल कूद विश्वविद्यालय के। तो पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी भी हरियाणा की हो गई है। बड़ी के अंदर आपको मैंने एक बताया होगा Vande Bharat rail coach factory का उद्घाटन भी हो गया है यहाँ पे। इसके अलावा सोनीपत के अंदर 300 करोड़ की लागत से कचरे से बिजली बनाने का सेटअप है, वो भी सेटअप कर दिया गया है। गुरुग्राम हरियाणा का ग्यारहवां, सॉरी गुरुग्राम का मानेसर हरियाणा का ग्यारहवां नगर निगम है, लेकिन दसवां नगर निगम सोनीपत ही था हरियाणा का, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। महाभारत काल में इसको स्वर्ण प्रस्थ कहा गया है, ये बात भी आप लोगों को याद रहेगी। अ, अगला सवाल हमारे पास में यहाँ पे कौन सा आ रहा है कि हाल ही में एसबीआई कार्ड के एमडी किसे बनाया गया है? तो एसबीआई कार्ड के एमडी अभी हाल ही में अभिजीत चक्रवर्ती को बनाया गया। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। SBI card appoints Abhijit Chakravarti as a MD and also CEO, यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर और chief executive officer for two two year, यानी कि दो सालों के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। भारतीय स्टेट बैंक की सहायक कंपनी है और भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रेडिट कार्ड देने वाली कंपनी एसबीआई कार्ड्स ने पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड ने अभिजीत चक्रवर्ती को दो साल के लिए 12 अगस्त 2023 से जो है एमडी और सीईओ के पद के लिए अपॉइंट कर दिया है। अभी एसबीआई के डिप्टी एमडी के रूप में काम कर रहे हैं ये। अच्छा, अभी कौन है सर इस जगह पे? अभी है राम मोहन राव आमरा, इनकी जगह ये लेने वाले हैं। 11 अगस्त 2023 से अपना इस्तीफा दे दिया था, इसी करके 12 अगस्त से जो है ना आगे होने वाले हैं अभिजीत चक्रवर्ती, याद रखना आप लोग। अभिजीत चक्रवर्ती है कौन? 1988 के अंदर एसबीआई में पीओ के रूप में अपना काम या बैंकिंग करियर इन्होंने स्टार्ट किया था। पीओ लगे थे देखो 1988 में। चौंतीस सालों से ज़्यादा का इनके पास में एक्सपीरियंस है। सीईओ और कंट्री हेड के रूप में बांग्लादेश में बैंक के संचालन की देखरेख भी इन्होंने की है। कस्टमर फेसिंग और चैनल के भुगतान वगैरह IT संचालन के लिए रूप में भी इन्होंने काम किया है। एसबीआई की हांगकांग ब्रांच में भी काम कर चुके हैं ये। एसबीआई के ग्लोबल IT centre के रूप में भी ये मुख्य महाप्रबंधक के रूप में भी इन्होंने भूमिका निभा चुके हैं।
अच्छा, हम पढ़ क्यों रहे हैं सर इसे हरियाणा के अंदर? क्योंकि एसबीआई कार्ड्स का हेडक्वार्टर अपने हरियाणा के गुरुग्राम में ही है और अभी प्रेजेंट में राम मोहन राव आमरा है और इसके अध्यक्ष एसबीआई के कौन है आप सबको पता है, दिनेश कुमार खारा है। एसबीआई कार्ड कब बना था? उन्नीस सौ अठानवे में बना था, ये भी बात आपको याद रखना है। नई विदेश व्यापार नीति में उनतालीस टाउन ऑफ एक्सपोर्ट्स एक्सेलेंस में चार नए शहरों में हरियाणा का कौन सा शहर शामिल किया गया है? तो बहुत ही प्यारा सवाल है। नई विदेश व्यापार नीति में उनतालीस यानी कि thirty nine town of export excellence में नए चार शहरों में हरियाणा का शहर फरीदाबाद को शामिल किया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। न्यू आपकी ये जो पॉलिसी है जिसको आप लोग फॉरेन पॉलिसी कहेंगे, इसमें इंसेंटिव रिजीम से रिमिशन रिजीम की तरफ ले जाने का प्रयास है। कोशिश ये की जाएगी जो एमएसएमई इंडस्ट्री है इनके आवेदन शुल्क को लगभग 50 से 60 परसेंट कम कर दिया जाए ताकि छोटे मझले उद्योग ज़्यादा ग्रो अप हो सके, स्टार्टअप ज़्यादा ग्रो हो सके भारत में। इसके अलावा जो है ना निर्यात की मान्यता का जो थ्रेशोल्ड है उसको भी कम करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा ख़ास तौर पे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए उन देशों के साथ में बिजनेस करेंगे जिनके डॉलर की कमी है या फिर आर्थिक संकट ज़्यादा जूझ रहे हैं वो, लाइक श्रीलंका के साथ में हमने बिजनेस के लिए भी समझौता किया है। और चार नए शहरों में एक फरीदाबाद है, एक मुरादाबाद है, एक मिर्जापुर है, एक वाराणसी है। तो ये चार नए शहर जिसमें से अपने हरियाणा का फरीदाबाद शहर याद रखना। भारत में उद्योग एवं व्यापार मंत्री जो है या उद्यमी मंत्री है वो पीयूष गोयल जी है, ये भी बात आप लोगों को जरूर याद रखना है। इंडस्ट्रियल टाउनशिप को वही देखा करते हैं। हरियाणा में दुष्यंत चौटाला के साथ में और ये डिपार्टमेंट है के अलावा जो है ना इसका कुछ पार्ट जो है ना सीएम साहब खुद भी देखा करते हैं इसका। और इसके अलावा खान मंत्री की बात करते हो आप लोग माइनिंग, तो वो मूलचंद जी है हरियाणा में, ठीक है। हरियाणा की जानी मानी लेखिका तथा समाज सेविका जिन्होंने मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को चंडीगढ़ में अपनी किताब संवेदना की पुकार की एक प्रति भेंट की है, तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है स्वीटी तोमर है। सी ऑप्शन इस सवाल का बिल्कुल ठीक है, स्वीटी तोमर। संवेदना की पुकार किताब के माध्यम से स्वीटी तोमर ने शिक्षा प्राप्त करने में लड़कियों के सामने आने वाली सामाजिक चुनौतियां और बाल विवाह के हानिकारक प्रभाव है, इनके बारे में बताया है। लेखिका ने विशेष रूप से पुस्तक पुस्तिकाएं समाज में बदलाव लाने के लिए अहम भूमिका निभाएगी, इसलिए मुख्यमंत्री जी के माध्यम से बालिका शिक्षा और बाल विवाह से संबंधित सामाजिक मुद्दों की भी चर्चा की और मुख्यमंत्री जी को भेंट की है ये किताब। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की करनाल जिले में तीर्थ परियोजना का शिलान्यास किया है। मतलब कितने तीर्थ परियोजना का शिलान्यास किया है? टोटल आठ तीर्थ परियोजना का शिलान्यास किया गया है यहाँ पे, ठीक है ना। ग्यारह सौ सत्तर लाख रुपए की बड़ी सौगात दी है और आठ तीर्थ परियोजना, ग्यारह सौ सत्तर लाख रुपए की आठ तीर्थ परियोजनाओं में जो है ना मुख्यमंत्री ने निसंग ब्लॉक के गांव बालू में इसके लागत से पृथ्वी तीर्थ बनेगा गांव ओगांद में। इसके अलावा रघुवेंद्र दशरथ तीर्थ बनेगा, मिश्रक तीर्थ बनेगा यहाँ पे। इसके अलावा धन क्षेत्र तीर्थ बनेगा, अंजनी तीर्थ बनेगा।
और इसके अलावा जो है ना प्रोशांत तीर्थ बनेगा, इसके अलावा वेदवती तीर्थ बनेगा, इसके अलावा व्यास स्थल तीर्थ। ये सारे पैसे तो सारे याद मत करना, बस आप ये तीर्थों के नाम याद कर लेना, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, अच्छे से लिख लेना कॉपी पे से, काफ़ी ज़रूरी है ये क्वेश्चन आपके लिए। इसी के साथ ये सेशन होता है समाप्त। आपके लिए क्वेश्चन जो है ना एक छोड़ के जा रहा हूँ, उसका जवाब मुझे आप लोग दीजिएगा। ये मैं आपसे जो है ना करंट अफेयर मैंने बीते दिनों का है वही पूछ रहा हूँ। एक थोड़े दिन पहले एक भाषिनी पोर्टल के बारे में जिक्र किया था मैंने, B H A S H I N I, Bhashini portal. इस भाषिनी पोर्टल जो है ना ये कौन सी कंपनी का है और इसे हरियाणा में कहाँ पे लागू किया गया है और इसका लेना देना क्या है भाषिनी का, ठीक है ना। मतलब भाषिनी का एक पोर्टल स्टार्ट किया गया है नया, जुगलबंदी करके आपको मैंने बताया होगा, एआई चैटबॉट एक्चुअली वो, तो उसका लेना देना किससे है इसके बारे में डिटेल से बताइएगा। स्टे हैप्पी स्टे हेल्दी, हंसते मुस्कुराते ज़रूर रहना। स्टार आईक्यू एप्लीकेशन पे हिम्मत बैच है, एक्टिव है, आप इसे ले सकते हैं। इसके अलावा सीईटी मेंस और सीईटी के लिए एमसीक्यू का बैच भी एक्टिव है, आप इन्हें बेझिझक ले सकते हैं। शुक्रिया, राधे राधे।